गुड मॉर्णिंग स्टुडेंड कैसे सब लोग पढ़ाई कैसे चलो इस अब लोगों की देखो बच्चों इसके पहले मैंने maximum questions जो importance है इससी बोड के लिए इस साल आपको 2020 फेब मार्श 2020 को एक्जाम देना है एक्जाम में बच्चों बहुत important question होगे बहुत अच्छी तरह से अप्रोच दूंगा हर questions की आप लोगों की question अच्छी तरह से करना है बच्चों दूसरी बात यह है कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करो अगर आपको पसंद है तो लाइक भी करना है और साथ साथ में बच्चों अगर आप लोग वीडियो पर नए हो तो सब्क्राइब करना है तो मैं बढ़ने जा रहा हो जो आगे अब भी आपको बहुत ज्यादा questions लग रहे होंगे इसके बाद में ऐसी एक series आने वा के लिए compulsory with option 4 mark के लिए बच्चों ये questions बच्चों मैंने कुछ questions और उस questions के कुछ formula लिखे रुखे रुखे बच्चों इसी के ऊपर numericals आएंगे इसलिए ये formula लिखे रुखे रुखे मैंने तो सबसे पहले question है बच्चों इसमे magnetic effect of electric current में state and explain the MPS law ये MPS law बच्चों यहाँ बच्चों इसके ऊपर application के ऊपर भी questions आ सकता है तो इसका application भी करके रखना है ठीक है application या law करके रखना है इस law पे ज्यादा धन्दो बच्चों दो मार के लिए questions है very important question है धन्देने बच्चों what do you mean by the solanide solanide क्या होता है और axis के लिए यहाँ पे जो magnetic induction मिलता है बच्चों यह मिलता है mu0 ni यह solanide आपका इस axis से जो मिलता है बाहर का नहीं मिलता बच्चों यह perpendicular होता है और ज़्च में magnetic field नहीं हो दिये तो mu0 ni यह आपको B axis solanide के लिए magnetic induction मिलता है next question बच्चों बच्च कुछ नहीं है जो solanide है इस solanide को इसे पढ़की गोल करना है मतलब यह solanide था इस ही solanide को बच्चों हम लोग गोल करते है इसे ठीक है और इसको wire wound करते जैसे कि इसको wire wound करते थे हम लोग है इसे हैगी नहीं तो इसी को भी ऐसे ही wire wound करते है यह समझ में आ रहा है बच्चों तो यह हुगा solanide, solanide के लिए भी B-axis के लिए यही फार्मूला बच्चो, end के लिए लिखते हैं 1 by 2 बच्चो, यहां पर 1 by 2, end के लिखते हैं, यहां पर MCG मतलब मुहिं, कॉइल, ग्लावनमेटर, इसके प्रिंसिपल, वरकिंग, कंस्ट्रक्शन, एंड डाइग्राम, sensitivity का फार्मूला बच्चो, यहां पर NbA, numbers of term, magnetic induction area, और यह constant terms है, यह accuracy की पर questions आता है, तो dI by d theta by theta, यह फार्मूला बच्चो, इस फार्मूला के लिए न्यूमेरी के लिए questions आ सकता है, इस very important question, next बच्चो, emitter and hold meter क्या होता है, मतलब, mcg को convert करते है, emitter में, तो resistance लगाते है, parallel में, किसके, mcg के parallel, और ओ low resistance होता है, center resistance, low, पता है आपको, hold meter क्या होता है, यह बताना है, by using the mcg, और hold meter में, बच्चो, हम लोगों के यहां पर एक समझ लेना है, सबसे main, कि यहां पर series में लगाते है, किसे, mcg के series में, high resistance की drop-up voltage ज्यादा चाहते है, उसके बाद में, बच्चो, बहुत important को से cyclotron, इसका radius निकालने के लिए बोलते है, से cyclotron के do d-shape होते है, पता है आपको यह ऐसे, यह ऐसे do d-shape होते है, ठीक है, यहां पर, तो यह d-shape के लिए, radius जो बच्चो, यह radius mv by qv, mass of charge होगा, velocity उसकी charge कितना है, और magnetic है, t निकालना है, half period, यहां से, यहां मूँ होने के लिए, जो charge है, मूँ होने के लिए, पा यम by qb, उसका period निकाला है, तो 2 से multiply करो, बस देखो यह formula है, बच्चो, 2 से multiply करो, और frequency पोला है, तो बस उसको उल्टा कर दो, simple, देखो बच्चो, यह formula है, यह similar है, बच्च, लॉजिक है बच्चो, यह small t, और यह t हो गया फिर, इसलिए 2 multiply करो, frequency उल्टी करो, यह questions करना, आपको 100% surety, यहाँ पे 4 के 4 numbers आपको मिलेंगे, मैं guarantee दे रहा हो बच्चो, numerical भी यही formula की उपर होंगे, मैं दुमारा बोटा हो, I will repeat, मैं जो बता रहा हो बच्चो, numerical, numerical, बहुत सरे बच्चे को comments आते हैं, तो comments का जॉब यही है बच्चो, कि यही formula की उपर आते ह value to change होती ही है, तो tension क्यों लेते बच्चो आप लोग, और आपको पता है, B or C section, D section, option है बहुत सरे option से, 12 में से 4 solve करना है, sorry, 12 में से 8 solve करना, 4 को छोड़ना यहाँ पे, आप B or C section में, तो आपको इसलिए option बहुत है बच्चो, तो पढ़ाई करते रहे आपको अच्छी तरह स है, मैं आपको अच्छी तरह से question ले के आऊंगा, आप लोग पढ़ाई करना, और उसके साथ साथ में बच्चो मैं, जैसे ही इस channel पे कुछ video डाल रहा हो, कुछ दिक्कत आती, तो video भी देख लो, अच्छी तरह से notes बनाओ, और अच्छे numbers लेना है, तो बच्चो पढ़ाई